ओम शांति। ये अव्यक्त इशारे। ज्वालामुखी योग तपस्या द्वारा वायुमंडल का परिवर्तन करो। नंबर पंद्रह, जैसे अग्नि में कोई भी चीज डालने से उसका नाम, रूप, गुण सब बदल जाता है, ऐसे जब बाप की याद की, लगन की अग्नि में पड़ते हो तो परिवर्तन हो जाते हो। मनुष्य से ब्राह्मण बन जाते हैं, फिर ब्राह्मण से फरिश्ता सो देवता बन जाते हैं। जैसे कच्ची मिट्टी को सांचे में ढालकर आग में डालते हैं तो ईंट बन जाती है, ऐसे यह भी परिवर्तन हो जाता है। इसीलिए इस याद को ही ज्वाला रूप लाइट माइट संपन्न शक्तिशाली योग कहा जाता है।